Hello traders, welcome to the studio. आज हमारे पास एशियन पेंट एंड टीसीएस दो स्टॉक्स थे। किस तरह से हमने एशियन पेंट एंड टीसीएस को सिलेक्ट किया है, कल के वीडियो में बारीकी से ये चीज़ हमने समझाई है। डे टाइम फ्रेम पर जब आप एशियन पेंट को देखोगे तो देखिए एक सपोर्ट एरिया इसके अंदर हमें मिला हुआ है, इसको मार्क कर लेंगे बिकॉज इसी सपोर्ट से जितनी भी सेलिंग के ऑर्डर हुए हैं मॉर्निंग से एशियन पेंट के अंदर एग्जीक्यूट हो रहे हैं लगातार, और प्राइस डाउन साइड का मूवमेंट, मूवमेंट ही दिखा रहा है। हालांकि ग्यारह साढ़े ग्यारह बारह बजे तक ये स्टॉक साइड में पड़ा रहा था। कल भी इसने डाउन साइड का मूव दिखाया था और आज के दिन भी इसने डाउन साइड का मूव दिखाया। कल एशियन पेंट को हमने पब्लिकली शेयर नहीं किया था किसी के भी साथ, प्राइवेट में हमारे एक फ्रेंड है, हमने उन्हें एशियन पेंट का स्टॉक ट्रेड करवाया था शॉर्ट साइड की तरफ। और आज के दिन देखिए यहाँ पर इसने काफ़ी सारे लोज बन रहे हैं, ये वाला लो, अगेन ये लो, अब से फिर से डाउन साइड की तरफ गिर के ये कल वहाँ हमारे लेवल पर आया है, जिस वजह से हमने इस स्टॉक को ट्रेड किया था। <clears throat> कल भी हमने इसको ट्रेड करवाया और आज हमने खुद भी इसको ट्रेड किया और अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर भी मॉर्निंग में शेयर कर दिया था। लोअर टाइम फ्रेम पर भी जब हम इसको जूम आउट कर देंगे, चार या पाँच दिन का डाटा देखेंगे तो यही एरिया हमारा सपोर्ट का एरिया बना। आई होप के समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से हमने इसको देखा। देखिए लोअर टाइम फ्रेम के सपोर्ट, अगेन सपोर्ट, और कल के भी देखिए सपोर्ट पॉइंट्स है, बिकॉज भी कल के चार्ट को थोड़ा सा जूम इन करते हैं। आ, कल के चार्ट्स को फिक्स करेंगे। ओके ओके ठीक है। कल की देखिए नाइन फिफ्टीन की कैंडल होगी, नाइन फिफ्टीन की कैंडल को एक बार मार्क कर लेते हैं। नाइन फिफ्टीन की कैंडल, बिकॉज नाइन फिफ्टीन की कैंडल में कल काफ़ी सारी काफ़ी टाइम तक प्राइस हमारा रुका रहा और बाद में ब्रेकआउट हो गया। और आज भी देखिए कल की नाइन फिफ्टीन का जो लो था ना, आज भी प्राइस ने उसी जगह पर सपोर्ट लिया। और मॉर्निंग में फोर्थ कैंडल ने जो हाई लगाया पूरे दिन वो हाई ब्रेक नहीं हुआ और उसी के स्टॉप लॉस के साथ हमने एशियन पेंट को ट्रेड किया था। तो बहुत अच्छी तरह से मूवमेंट एशियन पेंट ने हमको दिखा और लास्ट टाइम के ब्रेकआउट को पूरी तरह से हम लोग कैश कर पाए। और कल का जो लो था उसके थोड़ा सा ऊपर हमने प्रॉफिट सारे के सारे बुक कर लिए। ट्रेड बुक अपनी ओपन करेंगे, सो यहाँ पर पोजीशन या ऑर्डर बुक देखते हैं। चलिए ऑर्डर बुक में आप देखिए फोर हंड्रेड क्वान्टिटीज़ के साथ आज का ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया। Three two two eight point one five पर सारे ट्रेड एग्जीक्यूट हुए। स्टॉप लॉस फोर्थ कैंडल का हाई जस्ट जाएंगे तो बफर देकर के आपको three two three five point double five, एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। Three two three five point double five ये हमारे स्टॉप लॉस का एरिया बना। एंड राउंड फिगर बिल्कुल थ्री टू डबल जीरो पर हमने सारे प्रॉफिट्स बुक कर लिए। मालूम नहीं था ना कि प्राइस हमारा और भी, भी नीचे की तरफ गिर जाएगा। पोजिशन बुक में चलेंगे, मालूम होता तो थोड़ा सा और रुकते, लेकिन हालांकि जितने प्रॉफिट्स थे सारे के सारे हमने बुक कर लिए थे थ्री टू डबल जीरो पर। प्रॉफिट आज के जो ओवरऑल हमारा आज का प्रॉफिट है इलेवन थाउजेंड, इसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। Eleven thousand two hundred and sixty rupees का ओवरऑल प्रॉफिट आज के ट्रेडिंग सेशन से हमको रिसीव हुआ। सो, एक ठीक ठाक और एक डिसेंट सा प्रॉफिट है। अभी आगे चल करके डिस्कशन हम लोग करेंगे और Stock Selection की एक टेक्निक हम आपको बताएंगे। सिर्फ दो से तीन क्लिक के अंदर अंदर आपको ऐसे स्टॉक मिल जाएंगे जो कि इंट्राडे में काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको दे देंगे, एक अच्छा मूव मिलेगा और जिसको कह सकते हैं सिंगल साइड में मूव होने वाला स्टॉक आपको मिल जाएगा। तो सिंपली अपना टारगेट ही उसके अंदर रहता है कि वन परसेंट का टारगेट हमें मिल जाए। सबसे पहले एशियन पेंट को देख लेते हैं। एशियन पेंट के अंदर देखिए डे टाइम फ्रेम पर इसको लेकर के आएंगे और जितनी मार्किंग्स हैं इन सबको हम कर देते हैं डिलीट। जूम करेंगे, सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ हम यहाँ पर इसका स्विंग मार्क कर लेते हैं।
प्राइस ने देखिए क्या किया है, यहाँ पर एक जो स्विंग लगा था मेरा इस वाले एरिया पर जब प्राइस आया हमारा नाइनटीन ऑफ सितंबर को एंड यहाँ पर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को, एक्चुअली ये मेरा एक सपोर्ट का एरिया बन गया है। प्राइस इस रेंज पर काफ़ी बार आया और यहीं से इसके अंदर बाउंस बैक हुआ कि प्राइस यहाँ तक गिर जाने के बाद में अप साइड फिर से यहाँ पर गिरा है और फिर से अप साइड। तो एक तरह से इसने यहाँ पर डब्लू पैटर्न बनाया है, क्लियर है। और वापस देखिए प्राइस जब हमारा नीचे की दिशा में गिरा, अब क्योंकि ये सपोर्ट का एरिया है, यहाँ से अगर जाना चाहिए तो प्राइस को कल के दिन में या अपसाइड की तरफ के मूवमेंट्स दिखा सकता था या यहीं से ये अपसाइड की तरफ जा सकता था, बट प्राइस नहीं गया। यहाँ पर हुआ क्या है, ये जो पिन बार बनी यहाँ से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ है एंड हाइस को लगातार मार्केट ब्रेक करती चली जा रही है। देखिए यहाँ पर हाइस को ब्रेक किया एंड यहाँ पर हाइस को ब्रेक किया। टॉप पर जो सबसे बड़ी ग्रीन कैंडल बनी हमारी, ये वाली कैंडल बनी वॉल्यूम के साथ में। और प्राइस ने फिर क्या किया, इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई को ब्रेक ना करते हुए यहाँ से फिर लोज ब्रेक होने स्टार्ट हो गए। यहाँ पर देखिए क्या कर रही है मार्केट, मतलब कि कैंडल्स के हाइज को प्रोटेक्ट कर रही है मार्केट और लोज ब्रेक किए जा रहे हैं। एक ये वाला लो हमने मार्क किया था हाई, इसके बाद में ये वाला हाई मार्क किया और फिर ये वाला हाई मार्क किया। प्राइस क्या कर रहा है, इस वाले हाई के अंदर आकर के ट्रेड किया। अगेन फिर ये जो ब्लैक वाली हमारी पिन बार बनी थी इसके अंदर आकर के ये ट्रेड करने लगा। सारी मार्किंग्स को डिलीट करते हैं जितनी भी बनी है एंड यहाँ पर आप सिर्फ इस पिन बार का हाई मार्क करो। देखो कि प्राइस जब अप साइड की तरफ है तो किस तरह से यहाँ पर रिएक्ट कर रहा है। यहाँ देखिए आपको वॉल्यूम्स भी इसमें बढ़ते हुए नजर आएंगे कि प्राइस जब तक हमारी नाइनटीन्थ की कैंडल के ऊपर में ट्रेड कर रहा है, इसके अंदर आपको ब्रेकआउट्स देखेंगे वॉल्यूम के भी, प्राइस सस्टेन हो रहा है अपसाइड की तरफ। यहाँ पर देखिए प्राइस नीचे की तरफ गिर गया और वॉल्यूम्स भी नीचे की तरफ ही आए हैं, मतलब कि हैवी सेलिंग प्रेशर के थ्रू प्राइस नीचे की तरफ डाउनफॉल दिखा रहा है हमको, वो गिर रहा है। और फिर से देखिए प्राइस ने क्या किया है, नाइनटीन सितंबर की कैंडल के अंदर जैसे ही मार्केट है इसको रिजेक्शन मिल गया, कि रिजेक्शन मिला है बट वॉल्यूम्स बढ़ नहीं पाई हैं, वॉल्यूम्स कम हो गई हैं। यहाँ पर देखिए और प्राइस अगेन अपसाइड की तरफ चला गया। बट नेक्स्ट डे यानी कि थर्टी ऑफ सितंबर के बाद थ्री अक्टूबर को प्राइस उस रेंज के अंदर ट्रेड करने लगा। थ्री अक्टूबर के बाद से प्राइस फिर हमारा इस वाली कैंडल के ऊपर नहीं निकल पाया है। आप देख पा रहे हैं ना, माइन्यूट प्राइस एनालिसिस है, कैसे एक कैंडल के थ्रू जब आप प्राइस को रीड करते हो इसके ऊपर प्राइस नहीं निकल पा रहा है। खुद देखिए आप इस चीज़ को, प्राइस हमारा इस वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है ना, एक कैंडल के अंदर प्राइस हमारा ट्रेड कर रहा है। और फिर से प्राइस ने इस वाली रेंज को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। कब? कल प्राइस हमारा उस रेंज पर था। अब आप कुछ मत करो, सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ जाओ। यहाँ पर देखिए कि कल मार्केट ने क्या किया है।
इस रेंज के नीचे प्राइस आया ना, जैसे प्राइस 915 के नीचे निकला, यहाँ पर हमने सेलिंग के लिए बोल दिया। हालांकि इसको पब्लिकली शेयर नहीं किया था हमने, पर्सनली हमारे एक फ्रेंड हैं, अभी हमने जैसा आपको बताया सिर्फ उन्हें ही शेयर की, ये कॉल हमने शेयर की थी। काफ़ी ठीक ठाक प्रॉफिट उन्होंने इसके अंदर से निकाल लिया था। और अगेन देखिए आज भी प्राइस हमारा उसी लेवल पर मॉर्निंग से रिएक्ट कर रहा है, इतनी बुरी तरह से फंसा हुआ था ना, यहाँ देखिए इस रेंज के अंदर जब हमने देखा कि इस तरह से हो रहा है, तो यहाँ पर हमने एक सेलिंग कॉल जो कॉल थी अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर कर दी एशियन पेंट को लेकर के कि यहाँ से हम लोग सेल के लिए देख सकते हैं। जैसे ही हमें कंफर्मेशन मिली हमने एशियन पेंट के अंदर शॉर्ट कर दिया और जो स्टॉप लॉस हमने लगाया था इसके अंदर इस वाले एरिया पर स्टॉप लॉस लगाया। और कल का जो स्विंग था हमारा कुछ कुछ यहाँ पर देखिए थ्री टू डबल ज़ीरो, यहाँ पर सारे प्रॉफिट्स हमने इसके अंदर बुक किए। तो ओवरऑल ये एनालिसिस हमारी एशियन पेंट के अंदर थी, जिस तरह से हमने एशियन पेंट को ट्रेड किया। और दूसरा स्टॉक था टीसीएस। सो टीसीएस को जब हम देखेंगे, हम्म, यहाँ पर देखिए, ये देखिए टीसीएस भी हमारा इस वाले लेवल के ऊपर में ट्रेड कर रहा था। अब अगर इसको ऊपर की तरफ निकलना है तो ये निकल जाए, यहाँ पर देखिए जाना है अगर इसको ऊपर तो ऊपर चला जाए, लेकिन अगर हमें मालूम है कि थ्री टू और थ्री वन टू टू और थ्री वन टू फोर अगर इस वाले लेवल के नीचे आकर के ट्रेड करने लगा ना तो ये गिर जाएगा। बिल्कुल वैसे ही हुआ। टीसीएस ने काफ़ी अच्छा मूव में डाउन साइड की तरफ दिखाया, इसको भी प्राइवेट ग्रुप में शेयर किया था। सो ये दोनों ही स्टॉक्स हमने शेयर किए थे। खुद जो हमने ट्रेड किया एशियन पेंट को ट्रेड किया एंड टीसीएस को ट्रेड नहीं किया, क्योंकि काफ़ी बाद में इसका जो ब्रेकआउट वो भी काफ़ी बाद में हुआ एंड उससे पहले हम लोग टीसीएस के अंदर एशियन पेंट के अंदर बने हुए थे। सो थैंक्स, यही हमारी ओवरऑल एनालिसिस थी आज के ट्रेड की। आई होप कि समझ में आया होगा आपको। वीडियो अगर अच्छा लगा तो उसको लाइक कर दीजिएगा, नीचे कमेंट कर दीजिएगा एंड अगर चैनल पर पहली बार आप आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब बात करते हैं हम लोग Stock Selection की कि Stock Selection के किस मेथड के ऊपर हम लोग डिस्कशन आज के दिन करना चाहते हैं। अब Stock Selection के टॉपिक के ऊपर जंप करने से पहले जो कल वाला वीडियो था आप ज़रूर से ज़रूर उसको देख लेना। Stock Selection के लिए काफ़ी अच्छा तरीका हमने उसके अंदर बताया हुआ है, आप देखिएगा बहुत हेल्प मिलेगी। हमारा सबसे पहला जो तरीका होता है, या जैसे हम खुद अपने स्टॉक्स को सिलेक्ट कर लेते हैं, हम देखते हैं कि हमारी वॉच लिस्ट में जितने भी स्टॉक हैं इसमें से मेरा स्टॉक लेवल पर कौन सा है। जैसे ये अडानी पोर्ट है, अडानी पोर्ट के लेवल अगर आप वीडियो देख रहे हो तो मालूम होगा कि जिस दिन हमने अडानी को सिलेक्ट किया था ट्रेड करने के लिए और जिस दिन हमने इसको ट्रेड किया था उस दिन से हमारा ये लेवल बना हुआ है एट हंड्रेड रुपीज़ का। प्राइस ने कितनी ही बार वहाँ से ट्रेड करने का मौका दिया। हालांकि इसको ना तो हम कल के दिन ट्रेड कर पाए क्योंकि कोई अपॉर्चुनिटी यहाँ पर नहीं है, और ना ही आज क्योंकि नाइन फिफ्टीन की कैंडल ने नीचे की तरफ ब्रेकआउट किया और वो नीचे गिर गया, नहीं कर पाए। सबसे पहली टेक्निक यही होती है हमारी कि कौन सा स्टॉक हमको हमारे लेवल पर मिल रहा है। एच डी एफ सी बैंक है, कल के सेशन में हमने दिया था। एच डी एफ सी बैंक आज स्कैनर में भी आया था, कौन से स्कैनर में आया था अभी हम आपको बताएंगे। एल टी है, ये सारे स्टॉक वही स्टॉक्स होते हैं। Asian paint, sorry Asian paint तो आज हमने ट्रेड ही किया। तो सबसे पहला हमारा तरीका होता है कि कौन से स्टॉक वो जो कि मेरी वॉच लिस्ट में ऑलरेडी ऐड है, पहले से ऐड है, हमारे लेवल पर मिलेगा तो हम ट्रेड कर देंगे।
बाई चांस कोई स्टॉक हमको हमारे लेवल पर नहीं मिलता तो हम किस तरह से स्टॉक्स को पकड़ते हैं। इससे पहले भी काफ़ी हमने तरीके आपको बताए हुए स्टॉक को सिलेक्ट करने के, आज भी एक तरीका बताते हैं। बिल्कुल ये मान के चलिएगा, दो क्लिक में आप सीधे उन, उन स्टॉक्स को ले आओगे अपनी वॉच लिस्ट के अंदर। क्या करना है, सीधे आप इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर चले जाओ। इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर गए, टॉप गेनर और लूज़र को नहीं पकड़ना है, यहाँ पर गए, इसको इंडियन पर क्लिक कर लीजिएगा एक बार, <clears throat> इंडियन, ओके। सिंपली यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं। एक तो टॉप गेनर का है, ये वाला एक्टिव स्टॉक्स, ये टॉप गेनर, ये टॉप लूजर, और यहाँ पर ट्रेंडिंग स्टॉक्स हैं। हम क्या करते हैं ना, active stocks, gainer sorry trending stock, gainer stock, loser stocks, इनको छोड़ देते हैं, मतलब नहीं हमको इससे। हम जो देखते हैं मोस्ट एक्टिव स्टॉक, क्योंकि ये हरकत आपको करनी है मॉर्निंग में 9:25 से लेकर के 9:35 के बीच। इन 10 मिनट के सेशन के दौरान में आप मोस्ट एक्टिव स्टॉक पर क्लिक कर लेना, और यहाँ पर ये जो वॉल्यूम वाला कॉलम है ना, ये वॉल्यूम वाला कॉलम, इस पर बस एक बार क्लिक कर देना आप। सबसे ज़्यादा वॉल्यूम का जो स्टॉक होगा वो सबसे ऊपर होगा, उसके बाद में थर्ड, सेकंड और फिर ये थर्ड। यहाँ से करते हुए आपको सिर्फ मॉर्निंग में तीन या फिर यूँ कहिए कि आप चार स्टॉक उठा लो। जनरली हम चार स्टॉक्स को प्रीफर नहीं करते, आप तीन स्टॉक्स उठा लो। ये कहाँ चला गया, सिर्फ आप तीन स्टॉक उठा लीजिएगा। मोस्ट एक्टिव, मोस्ट एक्टिव से फिर वॉल्यूम, वॉल्यूम, ओके। अब देखिए इन तीनों स्टॉक्स ने कितना क्या परफॉर्म किया होगा। जैसे इन्फोसिस है, आज बड़ा इसने गैप अप दे दिया था, क्योंकि मॉर्निंग में हम इसको देख रहे थे, इन्फोसिस गैप अप किया और फिर ये साइड वे ही पड़ा रहा है। इन्फोसिस अपना यहाँ पर देखिए कितना बड़ा गैप अप किया। ट्रेड करने के लिए तो ऑलरेडी हमने आपको काफ़ी सारी चीज़ें बता दी हैं कि किस तरह से आप लोग स्टॉक्स को ट्रेड करोगे, है ना। अभी जो हम डिस्कशन करें सिर्फ स्टॉक्स का, देखिए एशियन इन्फी मिला आपको, इन्फी के बाद में रिलायंस इंडस्ट्री, रिलायंस इंडस्ट्री ने कितना अच्छा मूव दिखाया। रिलायंस इंडस्ट्रीज देखिए कितना बड़ा मूव आया रिलायंस के अंदर का, है ना। कुछ नहीं करके सिर्फ 915 के नीचे ही अगर हम ट्रेड करना चाहें तो बहुत अच्छी तरह से रिलायंस ट्रेड हो गया। और इसके बाद में जो थर्ड स्टॉक था अपना, कुछ नहीं करके सिर्फ आप 915 के कैंडल्स के अकॉर्डिंग अगर ट्रेड करना चाहो तो कितना अच्छा मूव तीनों स्टॉक्स ने। हालांकि जो फर्स्ट स्टॉक था अपना इन्फी को छोड़ दें तो दोनों ही स्टॉक्स ने अच्छा मूव दिखाया। कुछ भी नहीं करके सिर्फ आप मोस्ट एक्टिव स्टॉक पर क्लिक कर लो और यहाँ पर स्टार्टिंग के जो तीन या अभी हमने बताया कि स्टार्टिंग के जो चार स्टॉक्स हैं उनको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करो, लेवल स्टॉक कर लो। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो चार स्टॉक है आप उनको सीधे उठा करके ट्रेड कर दोगे, ये नहीं करना है। वहाँ पर अपनी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग आप देख लो कि क्या सेटअप बन रहा है। सेटअप प्राइमरी है, हमें उसको भूलना नहीं है। तो सेटअप को हम देखेंगे, हमारे सेटअप के अकॉर्डिंग अगर मिल रहा होगा तो हम ट्रेड कर देंगे। लेकिन ये गारंटी है कि यहाँ से जो स्टॉक निकलेगा बहुत अच्छा मूव दिखा करके चला जाएगा। ये सब कुछ अपने सामने ही रहता है, जस्ट क्या होता है ना, पॉइंट ऑफ व्यू का फ़र्क होता है। क्या ये इन्वेस्टिंग डॉट कॉम ये पहली बार हम आपको बता रही है, आपको ऑलरेडी मालूम है, सब कुछ आपके सामने है। टॉप गेनर को हम नहीं बोलेंगे क्योंकि यहाँ पर जब आपके पास स्टॉक आएगा ना तो काफ़ी बड़ा मूव हो चुका होगा। टॉप लूजर को भी नहीं बोलेंगे क्योंकि सेम रीज़न है, काफ़ी बड़ा मूव उसके अंदर हो चुका होगा। ट्रेंडिंग स्टॉक को भी इसीलिए हम अवॉइड कर दे रहे हैं। एक्टिव स्टॉक को पकड़ो, ये एक्टिव है, यहाँ पर वॉल्यूम्स आपको अच्छी खासी मिल जाएंगे। यहाँ पर जो भी स्टॉक आ रहा है ना, सीधे चले जाओ, जिस भी स्टॉक के अंदर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आ रही है मॉर्निंग के अंदर, ऐसा स्टॉक उठा के अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लो, आप देखोगे अच्छा मूव आप इसके अंदर कैच कर पाओगे। क्लियर है? Thanks and I hope कि वीडियो ज़रूर आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, कुछ ना कुछ आपने सीखने की कोशिश की होगी। So good bye and we will meet again.